यह जो अलग-अलग ट्राइल चल रहे हैं केवल धर्ति का चोकीदार केवल इसमें यह जैविक रान्ती और दोनु जिसमें डाले वह अलग-अलग यहाँ पर इनमें जो उपज आई है उसको यहाँ पर आपको जिसको हम बोल रहे हैं उसके सावलम्बी खेती जिरो बजट खेती है इसमें आप देखेंगे इसकी जो पैदे कांठी है इनकी शकल सूरत है इनकी लंबाई चोडाई है इनकी संख्या यह अभी हम लोगों पहले फसल तोड़ा उसमें जो फरक है इसका अतीरिक तो यह जो है लिए प्राइफ से निजने संठेंरे दर्तिका फॉकिता कि दर ज Totally जो जिसकें अदर हमने प्रफ्स ato करा यह उदुमाइ मैं चलके जिसमें सिर्फ ज्टख यह तो दालते हैं उसमें इसका और इसका फम्छित गया गया गए जिसमें के वाल छिडगाव कारा इ två जिसमें ए यह वो है जिसमें दोनों डले है तो यह एक है अब भी सामवानी रूप चाप ऐसे कैमरे में देखेंगे अप स्क्रीन पर देखेंगे तो बहुत जादा फरक नहीं देखेगा इनकी संख्या फिर इनका वजन फिर इनका कलर और फिर इनके अंदर एक्टिव में परिक्षन करेंगे और आपको पूरी रिपोर्ट इसकी करेंगे और तीन मेने के बाद हम आपको पूरा इसका निश्कर्श देंगे कि इससे दस बीस पत्चीस तीस प्रतिशत कितनी इसमें वृद्धिवी है एक नॉर्मल जो गोबर गोमुतर से खेती हो रही है और दूस राजस्थान में खास किसम के मिट्टी होती है रॉक फासफेट वो इसके अंदर मूलता है इसके एक्टिव कंपोनेंट्स हैं इंग्रेडियेंट्स हैं और यह जो है यह दूसरा जैवी करन्ती जो एक लिटर सो लिटर पाने में पढ़ती है और करीब एक एकर जमीन में सो स से सवा जो लिटर प्रोप केज़ाप जबहु के साइज के हिसाब से एक से सवा लिटर यह एकएकड़ में यह पढ़ता है तो इस küçड़ा कितने चैंजी जाते हैं और एक कुदरती खेती करें या केमिकल वाली खेती कर्यों तो किस सारह से आप अपनी ऊपजपा सकते हैं यह उसके अंदर एक value addition हमने कर दिया, वज्यानी खेती, वज्यानी खेती होगी, जैवी खेती में भी, एक scientific approach को हमने बड़े रूप में ले लिया, तो यह आपको भिंडी का दिखाया.